रागव चडधा और परिनीती चोपड़ा के बैंट बाजा बारात में जादा दिन बही रहे गए हैं इसी महीने 24 सितंबर को दोनों साथ फेरे ले रहे हैं और साथ फेरों के बाद दोनों उदैपुर में पहले शादी करेंगे और उसके बाद गुरुग्राम में इनका एक वेडिंग रिसेप्शन होना है इसके अलावा चंडिगड में भी रागव चडधा अपनी शादी की दावत देंगे और उनकी परिवार की तरफ से एक वेडिंग कार्ड जो प्रिंट करवाया गया है वो वाइरल हो रहा है ये वेडिंग रिसेप्शन का कार्ड है जिसमें ये इनफॉर्मेशन है कि 30 सतंबर को चंडिगड के ताज पैलिस में रागव चडधा और परिनीती चोप्रा वेडिंग रिसेप्शन देंगे इस wedding reception में पंजाब में जो आम आदमी पार्टी से जुड़े सा तमाम नेता हैं वो आएंगे परिनीती चोपड़ा के परिवार वाले आएंगे क्योंकि उनके मम्मी पापा वहीं चंडीगड के रहने वाले हैं रागव चंडा की राजनीती भी पंजाब से है तो वहां के तमाम नेता वहां पहुचेंगे अर्विन केजरिवाल पहुचेंगे और दिल्ली में वो तमाम आला नेता जो की आम आदमी पार्टी से जुड़े हो सकता है वो चंडीगड में हो रहे हैं वेडिंग रिसेप्शन में पहुचेंगे यह जो वेडिंग रिसेप्शन कार्ड है यह वाइट कलर है इसमें गोल्डन वर्क है इस पर साथ ही इसको ब्लू कलर से प्रिंट किया गया है इसमें अलका एं सुनील चड़ा जो है वो कर रहे हैं सबको और इन्हों इसमें लिखा है राघव एंड परिनीती का ये वेडिंग रिसेप्शन है तीस तारिक की डेट है इसमें जो परिवार के बड़े बुजुर्ग है उनका भी नाम दिया गया है और परिनीती चोपड़ा के परिवार की तरफ से तो फिलहाल अभी कोई ऐसा कार्ड सामने नहीं है लेकिन ये राघव चड़ा के परिवार की तरफ से है जहां उनके माता पिता का नाम है इस कार्ड में विमला चड़ा जी का नाम है उनके पी एन चड़ा जी का नाम लिखा हुआ है तो उनके परिवार के जो बड़े बुजुर्ग है उनका नाम लिखा है और साथ ही अलका और सुनील चढधा जो कि अनके माता पिता है उनकी तरफ से ये वेडिंग इन्वाइट लोगों को भेजा गया है आपको ये बताएं कि पहले खबर थी कि ऑक्टूबर में ये शादी होगी इसी साल 13 माई को राघक चढधा और परिनीती चोप और उसके बाद से परिनीती चोपड़ा और राघक चढधा की कहानी सब के सामने आ गई फिर कुछ दिन बाद ही पता चला कि ये दुनों ने जब सगाई करने जा रहे हैं फिर दिल्ली में इनकी बहुत ही ग्रैंड लिबल पे सगाई हुई जिसमें प्रियांका चोपड़ा जहां वो तमाम महमान जो आएंगे शादी में शामिल होने के कहा जा रहा है कि 200 से जादा महमान इनकी शादी में शामिल हो सकते हैं इसमें निक जोनस भी पहुँचेंगे प्रियांका चोपड़ा भी होंगी और परिनीती चोपड़ा के बॉलीवुड के तमाम फ्रेंड्स ह होंगे परिनीती के रिष्टेदार होंगे साथ ही कुछ राजनीतिक हस्तिया भी इनकी शादी में पहुचेगी उदैपुर में शादी के बाद ये कपल गुरुगराम पहुचेगा वहां के लीला पैलेस होटल में ठहरेंगे और वहीं पे इनका एक वेडिंग रिसेप्शन की तमाम हस्तिया आएंगी और ऊसमें फोचेप्र वहां कौणरेस के ओंगे और आउम आदमी पार्टी के नेता भी होंगे तो पुरी तरह से जो वेडिंग रिसेप्शन घ्ली और परिनीती चोपडा बॉलीवूड अक्टरस हैं तो अपने बॉलीवूड के तमाम दोस्तों को भी अपने वेडिंग रिसेप्शन में बुलाएंगी अब लेकिन कहा जा रहा है कि ये कपल तीन वेडिंग रिसेप्शन का सामने आया है दूसरा दिनली के गुरूगराम में होगा और एक वेडिंग रिसेप्शन ये कपल मॉम्बई में देगा जहां वॉल्लीवूड के तमाम सितारे पहुँचेंगे परिनीती चोपड़ा के साथ फिल्मों में काम करने वाले तमाम लोग होंगे प्रियांका चोपड़ा भी उस वेडिंग रिसेप्शन में पहुचेंगी मुंबई में जो आयोजित किया जाएगा और क्योंकि उनकी बहन की शादी है तो प्रियांका चोपड़ा बढ़ चड़ कर इस शादी में हिस्सा लेंगी कहा जारा निक जोनस और उनकी बेटी मालती भी यहां पहुचेंगे तो प्रियांका के परिवार के भी तमाम लोग होंगे, परिनीती का पूरा परिवार होगा, रागफचड़ा का पूरा परिवार जो है शादी में आएगा और उसके बाद वेडिंग रिसेप्शन में पूरा एक तरफ पॉलिटिकल लोगों को दावत दी जाएगी, एक चंडीगड में दावत होगी और इसके बाद एक मुंबई में दावत होगी रागफचड़ा की देखा जाए तो यह पूरा साल ही इन कपल के नाम रहा बॉलिवूड में यूँ तो बहुत सारे लवड्स हैं लेकिन इस साल सबसे ज्यादा सुर्खियां परिनिती चोपड़ा और रागफचड़ा ने बटोरी एक राजनितिक हस्ती हैं दूसरी बॉलि हो रही हैं लेकिन इन दोनों को देखा जाय तो दोनों की पढ़हाई जो है एक तरह की रही हैं दोनों ही एकनॉनों कि चात्रह हैं दोनों नहीं लंडन में पढ़हाई की और कहा जा रहा कि कुछ दिन पहले इक अवार्ट सेरेमेश हुआ था 2023 के जन्वरी महीने में ही और वहीं पर राघव चड़ा और पर नहीं चोपड़ा मिले थे और वहीं से इन दोनों की दोस्ती आगे बढ़ी और बात इतनी बढ़ गई कि अब शादी तक आ गई है।